मोदी सरकार द्वारा मौलाना आज़ाद फैलोशिप रद्द की गई, जो कि यूपीए सरकार ने शुरू की थी, जिसका लाभ अल्पसंख्यकों को मिल रहा था, जिससे छात्र और छात्राओं को मिलने वाली लाभ भी अब बंद हो जाएंगे। अल्पसंख्यक मंत्री स्मृति ईरानी ने जो फैसला किया है, जिससे अल्पसंख्यक परिवारों को बड़ी आहत हुई है, वह छात्रों के भविष्य भी खतरे में पड़ चुके हैं। नागपुर शहर कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष विधायक विकास ठाकरे व महाराष्ट्र प्रदेश अल्पसंख्यक अध्यक्ष विधायक डॉक्टर वजाहत मिर्जा के आदेश के अनुसार नागपुर शहर युवक कांग्रेस के वसीम खान के नेतृत्व में सरकार से फेलोशिप लागू करने की मांग को लेकर नागपुर में बड़ी तादाद में युवाओं ने जिलाधिकारी कार्यालय में विरोध प्रदर्शन किया है। जिलाधिकारी विजया बनकर को ज्ञापन सौंपा है। इस दौरान वसीम खान ने मोदी सरकार को अल्पसंख्यक विरोधी बताते हुए कहा कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद फैलोशिप जो कि अल्पसंख्यकों मुस्लिम, बुद्धिस्ट, ईसाई, सिख, जैन, पारसी आदि छात्रों को पीएचडी व एमफिल में मिलती है, जो बंद कर अल्पसंख्यकों के साथ अन्याय हुआ है। केंद्र सरकार को जल्द से जल्द इसे दोबारा लागू करना चाहिए। इस प्रदर्शन में नागपुर युवा कांग्रेस के नेता वसीम खान, प्रदेश युवा कांग्रेस के अध्यक्ष डोरलीकर नवेद शेख, फिरोज खान एवं अन्य कांग्रेस कार्यकर्ता मौजूद थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.